नमस्कार, न्यूज़ नेशन पर ओकिनावा प्रेजेंट्स चैंपियंस की जंग देख रहे हैं आप। मैं आपके साथ अखिल गुप्ता। ipl 2024 में शनिवार को टूर्नामेंट का 60वां मुकाबला खेला जाएगा। 22 मार्च को इंडियन प्रीमियर लीग शुरू हुआ था और अब देखते ही देखते ये अपने अंतिम पड़ाव पर पहुंच रहा है। 60वें मैच तक हम आप पहुंचे हुए हैं। ये 60वां मैच होने वाला है कोलकाता नाइट राइडर्स और मुंबई इंडियंस के बीच, यानी कि केकेआर के सामने होगी मुंबई इंडियंस की चुनौती। ये मुकाबला खेला जाएगा केकेआर के होम ग्राउंड यानी कि कोलकाता के ऐतिहासिक Eden Gardens Stadium में। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे KKR versus MI मैच की pitch report कैसी होने वाली है, साथ ही शनिवार को कोलकाता के मौसम का हाल कैसा रहेगा, कहीं बारिश मैच के रोमांच को खराब तो नहीं कर देगी। साथ ही बात करेंगे दोनों टीमों के हेड टू हेड रिकॉर्ड पर, KKR vs MI का हेड टू हेड रिकॉर्ड क्या कहता है, किस टीम का पलड़ा भारी है। साथ ही आपको बताएंगे दोनों टीमों की पॉसिबल प्लेइंग 11 भी। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक न्यूज़ नेशन और News Nation Sports को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि पूरे आईपीएल न्यूज़ नेशन पर ओकिनावा प्रेजेंट्स चैंपियंस की जंग यूं ही जारी रहेगा। सबसे पहले बात करते हैं कोलकाता बनाम मुंबई मैच की pitch report की। ये मुकाबला कोलकाता के Eden Gardens Stadium में खेला जाएगा। यहाँ की पिच की बात करें तो ये गेंदबाजों के लिए काफ़ी अनुकूल है, क्योंकि यहाँ स्पिनर्स को अच्छा टर्न और बाउंस मिलता है। ऐसे में बल्लेबाजों के लिए अच्छा यही रहेगा कि वे पावर प्ले का अच्छा इस्तेमाल करें। आंकड़ों की माने तो यहाँ बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीमों को अधिक सफलता मिली है और कोलकाता में बढ़ती नमी के कारण मैच में ड्यू फैक्टर भी देखने को मिल सकता है। इसलिए हमारे हिसाब से यहाँ पे टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला अच्छा साबित हो सकता है। यानी कि शनिवार को Eden Gardens Stadium में जो भी कैप्टन टॉस जीतेगा उसके दिमाग में रहेगा कि पहले बॉलिंग की जाए, टारगेट का पीछा करना यहाँ पे अधिकांश सफलता मिलती है टारगेट का पीछा करने वाली टीमों को। ऐसे में श्रेयस अय्यर और हार्दिक पांड्या दोनों के दिमाग में रहेगा सिक्का उनके फेवर में उछले। अब बात करते हैं शनिवार को मौसम कैसे रहने वाला है कोलकाता का। नजर डालते हैं वेदर रिपोर्ट पर। शनिवार 11 मई को कोलकाता का तापमान 26 से 31 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की उम्मीद है। कोलकाता में शनिवार को पूरे दिन बादल छाए रहेंगे और बारिश की भी संभावना जताई जा रही है। वेदर फोरकास्ट की माने तो शनिवार 11 मई को कोलकाता में भारी बारिश की उम्मीद है। बारिश मैच के मजे को किरकिरा कर सकती है। हालांकि हम सभी यही दुआ करेंगे कि पूरा मैच देखने को मिले, 40 ओवर का एक धमाकेदार, एक हाई स्कोरिंग मुकाबला देखने को मिले और केकेआर के नाम एक और जीत हो, क्योंकि केकेआर लगातार अच्छा परफॉर्मेंस भी कर रही है। एमआई का बस्ता पहले ही पैक हो चुका है। अब बात करते हैं दोनों टीमों की हेड टू हेड रिकॉर्ड की, किस टीम का पलड़ा अभी तक भारी नजर आया है आईपीएल की हिस्ट्री में। नजर डालते हैं KKR vs MI के हेड टू हेड रिकॉर्ड्स पर। केकेआर और मुंबई इंडियंस के बीच आईपीएल के इतिहास में कुल 33 मुकाबले खेले गए। इसमें मुंबई इंडियंस का पलड़ा थोड़ा भारी रहा, क्योंकि उन्होंने 33 में से 23 बार केकेआर को हराया और 10 मैच केकेआर ने अपने नाम किए। मौजूदा सीजन में केकेआर की टीम भले ही टेबल टॉपर हो, लेकिन हेड टू हेड रिकॉर्ड्स में उनका जो रिकॉर्ड है वो मुंबई इंडियंस के खिलाफ बेहद खराब है, क्योंकि 33 में से केवल 10 मुकाबले केकेआर ने अपने नाम किए हैं और 23 में मुंबई इंडियंस ने कोलकाता को हराया है। वैसे 17वें सीजन में हाल ही में कुछ समय पहले इन दोनों टीमों के बीच मुकाबला खेला गया था। मुंबई के होम ग्राउंड वानखेड़े स्टेडियम में ये मैच हुआ था, जहां पे केकेआर ने एक तरफा मुकाबले में मुंबई इंडियंस को हरा दिया था। वेंकटेश अय्यर का उस मुकाबले में बल्ला चला था, मनीष पांडे ने शानदार बल्लेबाजी की थी, यानी कि बहुत हद तक चीज़ें केकेआर के फेवर में भी नजर आई हैं। अब बात करते हैं दोनों टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन की। सबसे पहले नजर डालेंगे मेजबान केकेआर की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन पर। Phil Salt wicket keeper, Sunil Narine, Angkrish Raghuvanshi, Shreyas Iyer captain, Venkatesh Iyer, Rinku Singh, Andre Russell, Ramandeep Singh, Mitchell Starc, Varun Chakravarthy और हर्षित राणा। बात अगर कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम की करें तो इस टीम का मंत्र है कोरबो लोड़बो जीत बोरे, और अभी तक ये टीम उसी के अकॉर्डिंग खेलती हुई नजर आ रही है। अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं और मैच भी जीत रहे हैं। ग्यारह मैच अभी तक केकेआर ने सीजन में खेले हैं और आठ में बाजी अपने नाम की है, यानी कि तीन मुकाबले केवल केकेआर की टीम हारी है। पॉइंट टेबल में ये टीम टेबल टॉपर है, नंबर वन पर है और एक मैच अगर ये ये मैच जीत लेते हैं, मुंबई इंडियंस को हरा देते हैं तो इनके ऑलमोस्ट क्वालिफाई कर जाएगी ये टीम प्लेऑफ के लिए। जो क्वालिफिकेशन का सिंबल है वो उनके नाम के आगे लग जाएगा। पूरी टीम धमाका मचा रही है केकेआर के लिए। श्रेयस अय्यर की कप्तानी लाजवाब रही है, उनको फ्यूचर कैप्टन के तौर पे एक बार फिर से देखा जाने लगा है कि इंडियन टीम का फ्यूचर कैप्टन अगर आप आने वाले समय में देखेंगे तो श्रेयस अय्यर ने अपना एक बार फिर से मजबूत दावा पेश किया है। उसके अलावा बात अगर कर लें सुनील नरेन की, कमाल की फॉर्म में बल्ला लगातार चल रहा है, आग उगल रहे हैं, स्ट्राइक रेट उनका धमाकेदार एक सौ अस्सी से ऊपर का स्ट्राइक रेट है। गेंदबाजी में चार ओवर लगातार उनकी किफ़ायती रहे हैं, विकेट्स भी चटका रहे हैं, रन भी बना रहे हैं अपनी टीम के लिए। प्रॉपर ऑलराउंडर प्रॉपर ऑलराउंडर का पैकेज अभी तक साबित हुए हैं। फिल सॉल्ट लगातार अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं, विकेट कीपिंग बड़ी शानदार रही है और ऑरेंज कैप की रेस में ये भी सुनील नरेन को ही टक्कर दे रहे हैं। इनका कहना है कि कभी आप ऑरेंज कैप आपके सर पर रहेगी, कभी मेरे सर पर रहेगी। हालांकि फिलहाल अभी विराट कोहली के सर पर है, लेकिन ये दोनों ही खिलाड़ी सुनील नरेन और फिल सॉल्ट ने विराट कोहली की परेशानी को बढ़ा के रखा है ऑरेंज कैप के मामले में। वेंकटेश अय्यर, इनका तो वैसे ही मुंबई इंडियंस के खिलाफ काफी अच्छा बल्ला चलता है। आईपीएल में एकमात्र हंड्रेड है, वो भी मुंबई इंडियंस के अगेंस्ट आया था। श्रेयस अय्यर की कप्तानी वाकई में उम्दा रही है, लेकिन बल्लेबाजी में अभी तक वो इंपैक्ट छोड़ नहीं पाए, वो स्ट्राइक रेट कर लेकर इशू रहा है। एक एंकर रोल प्लेयर अभी तक श्रेयस अय्यर कर रहे हैं। रिंकू सिंह उतनी अच्छी बल्लेबाजी का मौका मिला नहीं है, यही कारण है कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के स्क्वाड में उनको ट्रैवलिंग रिजर्व में रखा गया है, मेन स्क्वाड में उनको जगह नहीं मिली है। गेंदबाजों की बात कर ले, वरुण चक्रवर्ती, हर्षित राणा, वैभव अरोड़ा, मिचेल स्टार्क, पच्चीस करोड़ के मिचेल स्टार्क भी कमाल की बॉलिंग कर रहे हैं। टप्पा इनका बड़ा सही पड़ रहा है, लाइन लेंथ बड़ी गजब की है, एक्यूरेसी बड़ी शानदार है। यानी कि मिचेल स्टार्क को लेकर आईपीएल के इनिशियल मैचेस में जो उनकी क्रिटिसाइज्म हुई थी, आलोचना की गई थी, अब मिचेल स्टार्क दिखा रहे हैं कि क्यों उनके ऊपर केकेआर ने पच्चीस करोड़ इन्वेस्ट किए थे। वाकई में हर मैच में डेथ ओवर्स में स्पेशली जो अपनी घातक यॉर्कर है, सामने वाले बल्लेबाजों को परेशान कर रहे हैं। हर्षित राणा लगातार अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं, हालांकि कुछ ना कुछ काम वो ऐसा कर देते हैं कि आलोचना का शिकार हो जाते हैं, लेकिन उनकी गेंदबाजी, उनके आंकड़े इस बात का सबूत है कि केकेआर के लिए उन्होंने सिंगल हैंडली मैच जिताए हैं। अब बात करते हैं मुंबई इंडियंस की, जो कि ऑलरेडी प्लेऑफ की रेस से बाहर हो चुकी है। मुंबई इंडियंस की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन पर एक नजर डालते हैं। Ishan Kishan wicket keeper, Rohit Sharma, Naman Dhir, Surya Kumar Yadav, Tilak Varma, Hardik Pandya captain, Tim David, Anshul Kamboj, Piyush Chawla, Jasprit Bumrah और नुवान तुषारा।
मुंबई इंडियंस की टीम प्लेऑफ की रेस से बाहर हो चुकी है। टीम ने 12 मैच खेले, 8 में टीम को हार मिली। टीम के अब केवल दो लीग मैच बचे हुए हैं। ऐसे में कई लोगों का ऐसा कहना है कि इन दो लीग मैचों में जसप्रीत बुमराह, सूर्य कुमार यादव और रोहित शर्मा को आराम दे देना चाहिए। खासतौर पर रोहित शर्मा की फॉर्म काफ़ी ख़राब रही है, लेकिन खासतौर पर मेरा अगर मान विचार आप देखेंगे तो मुझे लगता है कि मुंबई इंडियंस के दो मैच बचे हुए हैं, रोहित शर्मा की फॉर्म काफ़ी ख़राब है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को देखते हुए रोहित शर्मा को ये दोनों मैच खेलने चाहिए, अपनी फॉर्म पर काम करना चाहिए, क्योंकि टीम इंडिया को जो अपना पहला मैच है वो पाँच तारीख को खेलना है, पाँच जून को आयरलैंड के खिलाफ खेलना है। उस बीच रोहित शर्मा के पास तैयारियों का मौका तो रहेगा, लेकिन मैच प्रैक्टिस की बात कुछ और ही होती है। इसलिए मैं चाहता हूं कि रोहित शर्मा ये दोनों मैच खेलें, सूर्य कुमार यादव ये मैच खेलें, जसप्रीत बुमराह ये मैच खेले, क्योंकि 16 तारीख के बाद मुंबई का बोरिया बिस्तर वैसे ही बन जाएगा, क्योंकि ये टीम 21 तारीख को शायद मुंबई इंडियंस के जो जो खिलाड़ी टीम इंडिया के स्क्वाड में वर्ल्ड कप खेलेंगे वो इक्कीस या बाईस तारीख को न्यूयॉर्क के लिए अपनी फ्लाइट भी पकड़ेंगे। हार्दिक पांड्या की फॉर्म चिंता का सबसे बड़ा सबब रही है। उनकी बल्लेबाजी काफ़ी ख़राब है, गेंदबाजी काफ़ी ख़राब है और उनकी कप्तानी को लेकर तो पूरा क्रिकेटिंग वर्ल्ड लगातार बातें कर रहा है। ईशान किशन उनका बल्ला नहीं चल रहा है, टिम डेविड लोअर ऑर्डर में कुछ नहीं कर पा रहे। मुंबई इंडियंस के लिए इकलौता ऐसा खिलाड़ी है जो बल्लेबाज जो लगातार अच्छा कर रहा है, वो एक नाम है तिलक वर्मा का। हालांकि पिछले दो तीन मैचेस में उनकी फॉर्म भी गिरी है, लेकिन सूर्य कुमार यादव ने पिछले मैच में हैदराबाद के खिलाफ एक नाबाद शतकीय पारी खेली थी, छक्का लगाकर अपना शतक पूरा किया था और टीम के लिए विनिंग शॉट भी उनके बल्ले से आया था। टी ट्वेंटी क्रिकेट में उनका वो छठा शतक था, जो कि इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू से मैं कहूँगा काफ़ी अच्छा था, क्योंकि वर्ल्ड कप हमारे सर पर खड़ा है और हमने सत्रह साल से टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप नहीं जीता है। ऐसे में सूर्य कुमार यादव की फॉर्म टीम इंडिया के लिए वाकई में बल्ले बल्ले होने वाली है। अगर जसप्रीत बुमराह की बात करें, पर्पल कैप की रेस में लगातार बने हुए अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, लेकिन मुंबई इंडियंस में उनके अलावा कोई भी गेंदबाज अपनी छाप नहीं छोड़ पाया। अंशुल काम्बोज पिछला मैच खेले थे, अच्छे टप्पे पे बॉल डाली थी, अच्छी गेंदबाजी की थी, मुंबई इंडियंस को मैच भी जिताया था। गेराल्ड कॉटजे ने निराश किया। उसके अलावा पीयूष चावला उतना किफ़ायती साबित नहीं हुए, इस टीम में एक प्रॉपर स्पिनर की कमी साफ तौर पर नजर आई है। वैसे भी मुकाबला साठवां मुकाबला है, रोहित शर्मा के सामने केकेआर की टीम है, क्योंकि रोहित का बल्ला केकेआर के खिलाफ हमेशा आग उगलता है, उनकी फेवरेट टीम रही है केकेआर। अपोजिशन के मामले में अगर बात करें तो उम्मीद है कि इस मैच में के रोहित शर्मा का बल्ला आग उगलता हुआ नजर आएगा। फैंटेसी में आप उन पर कप्तान या उपकप्तान बना सकते हैं। वैसे अब आपको क्या लगता है KKR versus MI, Kolkata या मुंबई, कौन सी टीम ये मैच जीतेगी? क्या केकेआर इस मैच को जीत के प्लेऑफ के लिए क्वालिफाई करेगा या फिर मुंबई इंडियंस की टीम केकेआर का काम खराब करने के लिए मैदान पर उतरेगी? कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दें। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें।